है गाइस आइकू नियो 9 प्रो अभी ही लॉंच हुआ है एड वन प्लस 12 आर जो कुछ टाइम पहले लॉंच हुआ था गाइस दूनों ही ना एक पर्फॉर्मांस संत्रिक फोन है अवकोस कैमरा कई कंपरेजन है ईस वीडियो में फिससे प्सक्राइस इस थीक्राइबे पॉन परफॉर्मांस को को ना मैं परस्नली मैं इ uniform यो जाल कहीं उसक्राइब तो उस हिसाब से यहां पर clear एक winner मिला है मुझे जो जादा value for money हो सकता है and जो जादा better है performance wise या camera wise तो guys इस वीडियो में हम इन दोनों का full comparison करेंगे and देखेंगे कौन सा जादा better है, कौन सा जादा value for money है so hey guys मेना मवनाव, आप देखेंगे टेकट 6 and this is full comparison between iqoo neo 9 pro versus oneplus 12r so let's begin okay video शुरू करने सबले guys आप लोग से request करूँगा अगर आप चैनल में नहीं हो तो subscribe करके bell icon जरूर दबा लो video काफी interesting होने वाला है तो अच्छा लगे तो like भी जरूर करने talking about build quality तो guys देखो built wise यहां पर personally मुझे oneplus 12r जादा बेटर लगा है premium लगा है क्योंकि इसमें glass body है पीछे and side में aluminium frame है iqoo में आपको leather bag देखने हो मिलता है and guys यह जो dual tone color है मतलब जब मैंने सामने से देखा ना मुझे काफी जादा अच्छा लगा तो मतलब look wise है ना वो definitely यहां पर iqoo जादा better लगता है but feel wise थोड़ा premium लगता है oneplus 12r and guys एक चीज़ और है oneplus 12r में काफी जादा fingerprints आती है तो यह एक annoying चीज़ हो सकती है बट हाँ अगर आप back cover use करते हो तब तो आपको कोई tension लेने की ज़रूत नहीं है बट overall build quality यहां पर oneplus 12r की जादा better लगी मुझे अच्छा एक चीज़ मैंने और notice की है आपको iq में 11 5g bands देखने हो मिलते है oneplus 12r में 12 5g bands देखने हो मिलते है but guys जो speed wise में बात करो ना दूनों का काफी similar है बतलब अफकोस एक 5g bands से बहुत जादा अंतर नहीं पड़ेगा तो दूनों का काफी similar है but yes मैंने एक चीज़ नोटीक सिक है iq में जनरली आपको uploading speed जादा better मिल रही है क्योंकि मैं भाई youtube अगरा करता हूं तो मेरे लिए uploading speed ना काफी जादा matter करता है तो uploading speed अपको थोड़ा सा iq में जादा better देखने को मिलेगा now talking about display थो guys iq में and oneplus दोनों में आपको 6.78 inches की ऊपर amoled display देखने को मिलती है and यहां पे display preference अपना-पना हो जाता है आपको oneplus में curve देखने को मिलता है iq में flat देखने को मिलती है but overall display की quality दोनों की काफी अच्छी है yes on paper oneplus में आपको 4500 nits की brightness देखने मिलती है and iq में सिर्थ 3,000 nits की brightness है on paper बहुत दादा difference है brightness में but ऐसे usually मुझे जादा फर्क पता नहीं चला है अगर normal use भी करूं तो मैंने basically indoor ही जादा use किया outdoor बहुत कम use किया है बस photo samples लेते वक्त मैं outdoor गया था तो मुझे outdoor रूमे भी ऐसाच कोई difference देखने को नहीं मिली है display की colors दोनों की काफी अच्छी है and दोनों ही थोड़ा सा saturation हलका सा है जो काफी अच्छा लगता है अगर आप multimedia consume करते हो न तो आपको display दोनों का ही काफी immersive देखने को मिलता है अच्छा एक चीज है दोनों में dual speaker देखने हो मिलती है वैसे तो speaker की quality दोनों की अच्छी है but one plus में आपको थोड़ा जादा crisp and loudness भी even one plus में मुझे जादा better लगी है as compared to iqoo एक चीज और है आपको one plus में 120 hertz का display देखने हो मिलता है iqoo में भी 120 hertz है normal usage में हाँ अगर जाब आप gaming करते हो न तब ही 144 hertz में switch होता है तो बहुत ज्यादा difference नहीं है but still आपको 144 hertz वाला एक edge iqoo लेकर जाता है अगर आप gaming बगेरा जादा करते हो and of course आप अगर यह phone ले रहे हो तो आप gaming करोगे तो यार जादा wait नहीं करते है performance की बात करते है क्योंकि इन दोनों में ना proper gaming की है मुझे दोनों में यार gaming experience काफी अच्छा देखने को मिला है उससे पहले इसके अंदर के powerhouse की बात करते है which is snapdragon 8 gen 2 दोनों ही smartphone में and guys दोनों की ना performance देखो day to day life में में बताता हूँ दोनों की performance काफी अच्छी है multitasking में भी दोनों की performance काफी जादा अच्छी है बट वही guys IQ में graph बिलकुल green रहता है and 89% का यहां पर देखने को मिला है score तो यह definitely IQ में on paper अच्छी की है and even मैं practical use की भी बात करूँ guys तो practical use में भी IQ मुझे जादा better लगा है हाँ यहां पर ना मैंने एक चीज़ नोटिस किया भी हाँ I know यह नया निकला है तो हो सकता है यह थोड़ा optimize होने में थोड़ा time लगाए but overall जो मैं performance की बात करूँगा न तो BGMI बगर खिलते हो तो आपको दोनों में ही ultra HDR में ultra देखने को मिलता है settings and दोनों में ही काफी अच्छा experience मिलेगा gaming का but OnePlus में आपको 60 Hz continue देखने को मिलता है IQ में यह बहुत जादा fluctuate करता है but overall still मुझे ना थादा smoothness IQ में लगी है as compared to OnePlus but ऐसा नहीं है कि OnePlus की performance खराब है guys day to flash में तो दोनों में ही कोई problem नहीं है but हाँ एक चीज है कि edge ले जाता है performance के department में अगर आप heavy gaming कर रहे हो न तो IQ थोड़ा कम heat होता है यह मैंने देखा है as compared to OnePlus and guys यह मैं काफी heavy gaming करने के बाद ही बता रहा हूँ वैसे मैं बहुत जादा game नहीं खेलता हूँ but क्योंकि यह दोनों performance centric phone है तो दोनों में ही काफी तगड़ी gaming की है इसके बाद यह conclusion निकला है कि IQ का जो है न gaming experience आपको थोड़ा जादा better देखने को मिलेगा as compared to OnePlus क्योंकि IQ में आपको extra Q1 chip भी देखने हो मिलता है इसके performance को और enhance करने के लो अच्छा storage type के बाद करो तो IQ में 4.0 है OnePlus में 3.1 है UFS and yes मतलब definitely storage type आपका 4.0 जादा better है and यह आपको मतलब मैंने उतना जादा चेक नहीं किया यार मतलब transfer अगरा करके data speed क्योंकि मैंने बताया काफी limited time के लिए मुझे use करने मिला था तो बहुत जादा कुछ चेक नहीं कर पाया वैसे गाइस मैं ट्राइ कर रहा हो कि इसका एक full dedicated camera comparison and performance test दोनों ही लाने की आप लोग बताना comment में इन दो tests के अलावा आपको और कौन सा test चाहिए तो मैं try करूंगा लाने की but yes अभी timeline में camera comparison and performance test दोनों ही है but overall मुझे यहाँ पे performance wise IQ थोड़ा जादा better लगा है अच्छा एक बात आजाती है कि जब आप इतना महंगा phone लेते हो तो आप definitely long term use के लिए लोगे तो guys long term के हिसाब से ना देखो one plus में तो oxygen oz देखने हो मिलती है and इसमें ना bloatwares वगरा जादा देखने को नहीं मिलते है ads वगरा तो है ही नहीं तो bloatwares जादा नहीं है customization आपको definitely देखने को मिलता है जादा and always on display देखने हो मिलता तो उसमें भी काफी customization है उपर से fingerprint scanner है तो दोनों का fingerprint scanner वैसा ही तो काफी कमाल का है काफी अच्छे से work करता है पट हमेंने एक चीज़ देखा है कि IQ में जो fingerprint scanner की जो position है वो थोड़ी weird but OnePlus में काफी सही कर रहा है fingerprint scanner की जो position है but yes, OnePlus में आपको software wise 3 year का major software update देखने को मिलेगा and 4 साल की security update देखने को मिलेगी but IQ में सिर्फ 2 years का major android update है उसके लाबा 3 साल के security update है तो long term के लिए अगर आप देख रहे हो conclusion में बताऊंगा and conclusion थोड़ा अलग है तो yes, overall long term के लिए OnePlus जादा better रहेगा okay, तो कैसे हम बात कर लेते camera की तो देखो OnePlus में काफी weird choice है इसमें आपको 50 megapixel का main sensor देखने को मिलता है 8 megapixel का ultra wide है and 2 megapixel का macro sensor दे दिया है मतलब macro क्यों देते है आज कल बट चलो ठीक है आपको IQ में 50 megapixel का main sensor है and 8 megapixel का ultra wide है दो ही camera setup देखने को मिलता है आपको IQ में but guys मैं अगर portrait photos की बात करू तो यहाँ पर मुझे जादा better photos IQ के लगे है हाँ, एक चीज मैंने notice किये जो skin tone है वो throughout front camera की बात करू, back camera की बात करू या videos की बात करू OnePlus काफी तगड़ा लगता है but portrait में edge detection IQ का जादा better है and na IQ हलका zoom करके photos लेता है तो वो और जादा better आता है portrait में वहीं पर मैं main sensor की बात करू तो dynamic range IQ मुझे जादा better लगा है बहुत जादा नहीं but थोड़ा सा जादा better है light control बगरा IQ जादा अच्छा रख रहा है but guys यहाँ पर skin tone थोड़ा सा जादा मुझे better OnePlus का लगा है but guys दोनों के इना camera काफी जादा similar है मतलब कोई कोई photos में डिफरेंस बताना मुश्किल हो जाएगा इतना similar है but हाँ ultra wide में थोड़ा सा उल्टा हो जाता है ultra wide में OnePlus में आपको dynamic range थोड़ा जादा better देखने को मिलता है but दोनों के मुझे quality काफी अच्छी लगी है मैं ना सच में बता हूँ तो camera में यहाँ पर winner मैं चूज नहीं कर सकता हूँ यह अपना-पना preference हो जाता है कि आपको कौन सा color tone जादा better लगता है but yes overall back camera में portrait जादा better मुझे iqoo का लगा है dynamic range मुझे जादा better iqoo का लगा है but yes skin tone जो है वो मुझे OnePlus का जादा better लगा है वहीं पर कैसा मैं वीडियो की बात करूँ तो आप iqoo में 8K 30fps तक video recording कर सकते हो and OnePlus में 4K 60fps है but हाँ front camera की बात करूँ तो दोनों में यह आपको 16MP का selfie camera देखने हो मिलता है and again दोनों की photos काफी similar है बस skin tone का मुझे difference देखने को मिला है and portrait mode में यहाँ पे भी edge detection जादा better iq को लगी है and skin tone again OnePlus का जादा better है तो यहाँ पे एक चीज़ conclude कर सकते है कि OnePlus ने जो skin optimization है वो जादा better कर रख है iq का खराब नहीं है personal choice हो जाता है मुझे OnePlus का जादा better लगा है and जादा close to natural लगा है iq थोड़ा सा change करता है definitely but guys portrait mode वगरा edge detection na iq की कमाल की and guys वहीं पे मैं बात करूँ battery की तो आपको iq में 5,160 mAh की battery देखने हो मिलती है काफी weird choice है and OnePlus में 5,500 mAh की battery देखने हो मिलती है तो देखो मैं on point में आता हो दो दिन की use में न मुझे बहुत जादा तो मतलब यहां पे difference नहीं दिखा है बहुत जादा मैं comment नहीं करना चाहूँगा battery के बारे में but yes दोनों में मतलब मैंने जितना use किया एक दिर दिन चल जा रही थी कोई दिक्कत नहीं हो रही थी हाँ एक चीज़ मैंने notice की है इन दोनों ही smart phone की fast charging IQ में आपको 120 watt का fast charging support करता है and OnePlus में 100 watt का and दोनों की charging काफी कमाल की है तो यह चीज़ definitely मैंने notice की है so yes battery backup भी मुझे काफी similar लगी है charging भी charging speed भी काफी जाधा similar तो guys बात करते है final verdict की आपको कौन सा smart phone consider करना चाहिए देखो guys काफी simple है आपको IQ ना almost 35,000 का पड़ेगा offers वगरा लगा के थोड़ा सा उपर नीचे हो जाएगा but guys OnePlus के लिए आपको 40,000 देना पड़ रहा है camera में as such कोई problem नहीं है हाँ एकाद bugs है जो fix हो जाएंगे and जो मैं camera comparison में बताऊंगा आपको but बहुत जाधा difference नहीं है camera definitely OnePlus का भी better है but काफी similarities है तो मुझे जाधा better value for money IQ लगा है whether आप performance की बात कर लो या फिर camera की बात कर लो या फिर multi-dasking की बात कर लो सब में मुझे IQ जाधा better लगा है क्योंकि इसका price कम है OnePlus से अगर price दोनों का similar होता न तो यार ये conclude करना कि आपको कौन सा smartphone लेना चाहिए थोड़ा मुश्किल होता but क्योंकि IQ आपको 5000 कम में मिल रहा है तो मेरे जाब से जाधा value for money IQ रहेगा performance wise भी and camera में भी yes थोड़ा optimize होगा तो all better हो सकता है बढ़ हाँ एक जगा यहाँ पर OnePlus Edge ले जाता है कि brand value OnePlus की जाधा है बहुत लोगों आईकू के बारे में पता भी नहीं है but OnePlus सारे जानते है and yes long term के लिए भी आपको OnePlus एक साल extra update दे रहा है चाहे हो security update की बात करो या फिर android update की बात करो तो guys final verdict यह ही है जादा value for money अभी के हिसाब से मुझे IQ लगा है long term use करना है OnePlus की तरफ जाना बाकी वीडियों हां तक देख लिया है अच्छा लगा है लाइक कर देना आप comment में मुझे ज़रूर बताना या किसकी camera की quality जादा better लगी है क्योंकि मुझे काफे similar लगा था anyways इस वीडियो के लिए बस इतना ही वीडियों तक देख लिया है अच्छा लगा लाइक कर देना चैनल में नियों सब्सक्राइब करो मिलते हैं अगले वीडियो में